नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में जारी ब्लू अलर्ट के बारे में। बिहार में पिछले कुछ दिनों से मौसम का मिजाज बदल रहा है। पिछले दिनों प्रदेश में तौकते तूफान का साइड इफेक्ट देखने को मिला था, जिससे प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में बारिश हुई थी। अब एक बार फिर से बिहार में एक नए चक्रवात को लेकर ब्लू अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने बंगाल की खाड़ी में बहुत ही भीषण चक्रवाती तूफान यास के संबंध में अलर्ट जारी किया है। बताया गया है कि अगले 24 घंटे में बिहार के पड़ोसी राज्य उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड में चक्रवात की दस्तक देने की उम्मीद है। यह भी बताया गया है कि पश्चिम बंगाल और झारखंड के सटे कटिहार, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया, भागलपुर, गया, नवादा, औरंगाबाद जिले चक्रवात के तूफान से प्रभावित होंगे। इसके अलावा पटना, वैशाली, सारण, भोजपुर, बक्सर, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर और अन्य जिलों में इससे प्रभावित होने की बात कही गई है। इसी हफ्ते अरब सागर से उठे तौकते तूफान के बाद बिहार पर अब सुपर साइक्लोन यास की मार झेलने जा रही है। 25 मई की देर शाम से पूरे प्रदेश में बारिश और आंधी के आसार हैं। साथ ही वज्रपात की आशंका भी जताई गई है। इसका सबसे ज़्यादा असर उत्तर पूर्वी बिहार पर पड़ने की आशंका है। मौसम विभाग का अनुमान है कि यास का असर 25 मई की शाम से देखने को मिलेगा। इधर अधिकारियों के अनुसार बिहार के लगभग सभी जिलों में गरज के साथ तेज बारिश और बिजली गिरने की संभावना है। चक्रवात यास के कारण 26 मई और 27 मई को तेज बारिश होगी। इस दौरान इन दो दिनों में तापमान 12 डिग्री सेल्सियस तक लुढ़कने की संभावना है। यास का असर 27 और 28 मई को भी जारी रहने की उम्मीद जताई गई है। राज्य सरकार ने एनडीआरएफ और जिला प्रशासन को इसको लेकर हाई अलर्ट में रखा है। इधर मौसम विभाग ने किसानों को लेकर भी अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि 25, 26, 27 मई को तेज हवा के साथ साथ भारी वर्षा होने की संभावना है। किसान भाई इसके लिए सजग रहें, तैयार रहें, सब्जी को तोड़ लें, साथ ही खेत से जल निकासी के लिए नालियां भी बना लें। जो किसान कुछ दिन पहले ही अदरक, हल्दी, ओल आदि की बुआई कर चुके हैं वो उन खेतों में जल जमाव नहीं होने दे। जो किसान गर्मा धान या फिर मूंग की कटाई कर चुके हैं वे काटे हुए फसल को सुरक्षित स्थान पर रखने की व्यवस्था कर लें। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इन कार्यों के लिए आपके पास सिर्फ एक दिन का समय बचा हुआ है। ये मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि 26 मई को बंगाल और उड़ीसा के समुद्री तट पर इस तूफान के टकराने की संभावना है। एहतियातन भारतीय सेना के साथ साथ एनडीआरएफ की टीमें तैनात की गई है। माना जा रहा है कि यह एक बहुत ही भीषण चक्रवाती तूफान होगा। इसमें 150 से 165 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेगी। तेज बारिश होने की भी संभावना है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 25 मई को झारखंड की राजधानी रांची, दक्षिण पूर्वी जिलों में तेज हवा के साथ बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही साथ 26, 27 मई को राज्य के लगभग सभी हिस्सों में बारिश के साथ गर्जन की भी संभावना जताई गई है। इसको लेकर मौसम विभाग ने पहले ही अलर्ट जारी किया है। इससे पहले तौकते तूफान ने देश के कई राज्यों में तबाही मचाई थी। ऐसे में इस यास तूफान को लेकर अभी भी लोगों को अलर्ट जारी किया जा रहा है। साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि यह तूफान जो है तौकते तूफान से ज़्यादा खतरनाक है और यह पश्चिम बंगाल की खाड़ी से यह शुरू होगा। इसमें उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, ये उत्तर पूर्व के राज्य जो है ये सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे। ये तो थी चक्रवात को लेकर खबर। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।